Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Oppo A3s में यदि आपके इसमें हेडफोन के लोगों की प्रॉब्लम आए, ठीक है, यदि आपके इसमें ईयरफोन का लोगो का प्रॉब्लम आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आप यहाँ से लेकर यहाँ जंपर कर दो, यहाँ कर दो, वहाँ कर दो, ये सब मैं नहीं बताने वाला हूँ। मैं दोस्तों बताऊंगा इसका हंड्रेड परसेंट जेन्युइन और वर्किंग सॉल्यूशन। क्योंकि दोस्तों देखो, रिपेयरिंग में अगर आपको सक्सेस होना है, अच्छे से अगर आपको रिपेयरिंग करनी है, तो दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि वो प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है। मतलब यदि हमारे इसमें हेडफोन का लोगो की प्रॉब्लम आ रही है तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे मोबाइल में हेडफोन का लोगो लगता कैसे है। अगर आपको ये पता चल जाए कि हेडफोन का लोगो लग कैसे रहा है तो इसको हटाना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर इस इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, दोस्त अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को एक बार ज़रूर से ज़रूर ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि दोस्तों ये चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की यहाँ पर आपको वीडियो देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको हर तरह की सोल्यूशन की वीडियो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। दोस्तों मैं एक थोड़ी सी वीडियो क्लिप आपको दिखाना चाहूँगा, मेरी सबसे पुरानी है जिसमें मैंने ये बनाया लगभग एक साल पहले, ठीक है। बीच में मैंने क्वाइट कर दिया था, लेकिन अब मैं काफ़ी कंटिन्यू, ठीक है। ये देखो, ये देखो मैं सबसे ओल्डेस्ट में जाता हूँ और ये देखो मैंने जो बोला था आप लोगों को प्रॉमिस किया था, यहाँ पर देख सकते हैं वन ईयर एगो, यहाँ पर ये देख सकते हैं वन ईयर एगो ये मेरा वीडियो है। तो मैं इसको थोड़ा सा प्ले करना यहाँ पर चाहूँगा। ये एडवर्टाइजमेंट थोड़ा सा दोस्तों आपका टाइम लूँगा, लेकिन देखो मैंने जो आपको बोला था वो ही मैं अपने चैनल पर कर रहा हूँ, बस मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों।
Hello friends, this is Mustak and you watching my YouTube channel technical Mustak. Friends, आप सीखना चाहते हैं मोबाइल रिपेयरिंग या फिर मोबाइल रिपेयरिंग फील्ड से जुड़े हुए हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत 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 हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस चैनल पर आपको मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक के वीडियो देखने को मिलेंगे। और एक बात बता दूं दोस्तों, आपको इस चैनल पर जो भी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे वो hundred percent true and practically होंगे।
ठीक है दोस्तों, ये मेरा वीडियो है जिसमें मैंने आपको सभी को बताया। देखो मैंने एक साल पहले का वीडियो, लेकिन दोस्तों अब मैं काफ़ी कुछ रिपेयरिंग में कर चुका हूँ, काफ़ी एक्सपीरियंस लिया है मैंने रिपेयरिंग कर करके, ठीक है। इसलिए अभी मैं पिछले दो से तीन महीनों में काफ़ी कंटिन्यू हूँ, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं दोस्तों, रातों में टाइम ख़राब कर करके। अब देखो अब मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, तो अब टाइम क्या हो रहा है, अब भी आप यहाँ पर देख लो, मेरा करंट टाइम हो रहा है अभी यहाँ पर दस बज के ग्यारह पी एम, अभी यहाँ पर ग्यारह बजने वाले नाइट के, ठीक है। अभी तो ये वीडियो ये प्रोसेस चलेगा दो से तीन बजे तक मैं वीडियोस बनाता हूँ, उसके बाद यहाँ पर अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों बहुत मेहनत लगती है, लेकिन ये सब कुछ कुछ नहीं है, आप लोगों की बस प्यार से ही यह सब कुछ काफ़ी है।
ठीक है। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम ये समझते हैं कि हमारा ये Oppo A3s है उसमें हेडफोन का लोगो लगता कैसे है। देखो ये है हमारा इसका, यहाँ पर देख सकते हैं ये एच एफ पत्ता है। इसको हम एच एफ पत्ता क्यों बोलते हैं, क्योंकि एच एफ का मतलब होता है हैंड्स फ्री। तो ये हमारे हैंड्स फ्री जैक है, ईयरफोन का जैक, इसको हैंड्स फ्री जैक बोलते हैं, इसलिए इसको एच एफ पत्ता बोलेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा हम ये जान लेते हैं कि ईयरफोन कनेक्ट होती कैसे है। देखो जब आप अपने मोबाइल के अंदर ईयरफोन को कनेक्ट करते हैं तो उसका सिग्नल हमारे इस वाले लाइन से हमारे मोबाइल में जाता है। इस लाइन को कहते हैं डिडक्शन की लाइन, जिसको मैं डी से लिख देता हूँ। डी मतलब होता है डिडक्ट, डिडक्ट मतलब पता लगाना, डिडक्ट डिडक्ट करना, या फिर इसको बोलते हैं ईयरफोन की सेंसिंग लाइन, ठीक है, सेंसिंग लाइन बोलते हैं। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा, देखो जब हम ईयरफोन को कनेक्ट करते हैं तो इस वाली लाइन से सिग्नल जाता है। अगर दोस्तों आपकी ये वाली लाइन कहीं से शॉर्ट हो जाती है तो फिर हमारे ईयरफोन के लोगों की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो दोस्तों आपको किस तरीके से इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है उसको हम समझेंगे। उससे पहले इसकी लाइन को समझ लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमारी ये वाली लाइन हमारे इस वाले रजिस्टर के अंदर जाती है, उसके बाद इस रजिस्टर के इस वाले पॉइंट से आउट होती है, ठीक है, इस वाले पॉइंट से आउट होती है और उसके बाद ये जाती है दोस्तों, ये हमारा जो एच एफ पत्ता है उसके यहाँ पर जो ये चार नंबर पिन है तो उस चार नंबर पिन पर हमारे इसकी सप्लाई चली जाती है, ठीक है। और उसके बाद कहाँ पर, अब दोस्तों मैं आपको बताऊं, अगर ये वाली लाइन, ये वाला कनेक्टर अगर इस लाइन से भी अगर शॉर्ट हो जाता ना, यहाँ पर इधर इधर भी शॉर्ट हो जाते हैं तो भी क्या होता है, ये तो हमारी सेंसिंग लाइन है, सिर्फ सेंस करती है। तो अगर ये वाली लाइन इसके साथ शॉर्ट हो जाती, चाहे किसी भी कोई सा भी लाइन हो, चाहे ये इसकी स्पीकर की लाइन हो या फिर ग्राउंड हो, कुछ भी हो, अगर ये इस लाइन के साथ में शॉर्ट हो गया तो फिर इस वाली लाइन में हमारा सिग्नल हमारे मोबाइल में चला जाता है कि हाँ ईयरफोन कनेक्ट हुई है। हमारे मोबाइल मतलब कन्फ्यूज़ हो जाता है कि हाँ मोबाइल को तो क्या लगता है कि इसमें ईयरफोन कनेक्ट हुई तभी तो सिग्नल आ रहा है। अगर ये वाली लाइन शॉर्ट हो जाती इसलिए हमारे ईयरफोन का लोगो आता है, ठीक है। उसके बाद ये सप्लाई कहाँ पर जाती है, उसके बाद जाती है दोस्तों ये हमारे यहाँ पर जो ये मेन बोर्ड है, ठीक है, मेन बोर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस मेन बोर्ड के यहाँ पर नीचे की तरफ यहाँ पर जो छः नंबर पिन है, ठीक है, नीचे की तरफ जब आप इधर से काउंट करोगे तो जो छः नंबर पिन है यहाँ पर, इस छः नंबर पिन पर हमारे इसकी सप्लाई आती है, ठीक है। और इसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर जो ये वाला एनसी पॉइंट आपको दिखाई दे रहा होगा, इस वाले एनसी पॉइंट के अंदर जाती है। एनसी का मतलब होता है नॉट कनेक्टेड, ठीक है। उसके बाद हमारी इस वाले रजिस्टर के इस वाले पॉइंट पर जाती है, उसके बाद इस रजिस्टर से आउट होती है और उसके बाद दोस्तों ये हमारे सीधा पावर आईसी के इस वाले पॉइंट पर चली जाती है, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं आपको क्या करना है। अगर देखो आ, ये वाला रजिस्टर वाटर डैमेज के कारण कहीं आपस में इधर से भी शॉर्ट हो रहा है तो भी ईयरफोन का लोगो आता है। ये समझ में आ गया कि ईयरफोन का लोगो लग कैसे रहा है। अब दोस्तों आपको सबसे पहले तो इसका एच एफ पत्ता अलग कर लेना है। अगर एच एफ पत्ता अलग करने के बाद आपका ईयरफोन का लोगो हट जाता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर फिजिकल तौर पर चेक करना है कि ये वाला यहाँ से कनेक्टर कहीं आपस में शॉर्ट तो नहीं हो रहा है। और उसके बाद आपको यहाँ पर फिजिकल तौर पर यह चेक कर लेना है कि इसके अंदर यहाँ पर ये अंदर की जो पिनें हैं, यहाँ पर जो पिनें निकली हुई होती हैं वो कहीं शॉर्ट तो नहीं हो रही है, ठीक है। इस चीज़ को आपको देख लेना है। और इसके हटाने के बाद भी शॉर्ट वो ईयरफोन का लोगो नहीं हटता है तो यहाँ पर जो ये पत्ता कनेक्ट होता है उस पत्ते को आपको हटा देना है, जो चार्जिंग पता वगैरह कनेक्ट होता है, अगर उसको हटाने के बाद आपका ईयरफोन का लोगो हट जाता है तो दोस्तों आप क्या कीजिए, यहाँ पर उसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। इस कंडीशन में उसको चेंज ही करना पड़ेगा। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊं, उसके बाद भी नहीं हटता है तो फिर आप ये चेक कीजिए जो छः नंबर पिन है ये आपस में इधर उधर शॉर्ट तो नहीं हो रही है। और उसके बाद आप ये चेक कर लीजिए कि ये रजिस्टर आपस में कहीं शॉर्ट तो नहीं हो रहा है। अगर दोस्तों आपको ये सब करने के बाद भी अगर आपका यहाँ पर ये नहीं निकलता है तो एक गोल्डन मैं आपको बताता हूँ, ये सब आपको रिपेयरिंग में एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना है, इस रजिस्टर को पूरा बाहर निकाल लेना है। भले आपका इंटरनली सर्किट यहाँ से देखो एक पावर ऐसी शॉर्ट वो बात अलग है, लेकिन एक और मैं सॉल्यूशन आपको बताऊं, देखो इस रजिस्टर को आपको पूरा हटा देना है। पूरा हटा दोगे तो यहाँ पर अगर आपके ईयरफोन का लोगो हट जाता है तो समझ लीजिए आपकी ये पावर आईसी ओके है। यहाँ पर इधर लाइन में शॉर्टिंग आ रही है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों मैं बताऊँ, देखो इसको पूरा हटा देना है। उसके बाद इस वाले पॉइंट से जंपर लेना है और उसके बाद कहाँ पर लगाना है, इस वाले पॉइंट से जंपर लेके सीधा अपने इस डिडक्शन की लाइन पर लगाना है। लेकिन उसके साथ ही आपको ये वाला रजिस्टर को भी हटाना पड़ेगा। क्यों दोस्तों? क्योंकि हमने जंपर लगाकर इधर तो लाइन बाईपास कर ली, लेकिन इसका सिग्नल वापस इधर चला जाएगा, इधर से होते हुए हमारा वापस सीसी बोर्ड में चला जाएगा, सीसी बोर्ड से वापस हमारा मेन बोर्ड में चला जाएगा और जहाँ कहीं से लाइन शॉर्ट है तो वापस सिग्नल चला जाएगा, ईयरफोन का लोगो वापस आ जाएगा। इसलिए आप इन दोनों रजिस्टर को हटा के आप ये वाला जंपर यहाँ पर लगा सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम एक हज़ार परसेंट सोल्व हो जाएगी, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये छोटा सा सोल्यूशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो के साथ। दोस्तों तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।